नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कुमार विक्राम्त और आज हम लोग solve करेंगे ससी वर्मा का problem किस्से पहले भी हम लोग ने ससी वर्मा का problem solve किया था ठाटी तक आज ठाटी के आगे solve करेंगे ठीक है आज बीना वक्त को जया करते हुए काम सुरूर करते हैं और सुल्व करते हैं और ऐसा भी वक्त जाया कमी करते हैं ठीक हैं चलिए देखे द्यान देजिए कि आपको क्यों सब्सक्राइब थाटी वान कि यूसर नॉम्बर थाटी वान में क्या कर रहा है कि शुक्यून दुख्वी लेख साथ हाँ शरी लेख से जो शरू कि वस्तर नॉम्बर थाटी वान में है तू पार्टिकल्स A & B इच हैविन चार्ज Q आर प्लेश्ट अधिस्टेंस D अपाट यह व्यर्षू देखे जिए ज्यान सवाल भोला गया है फिर दो चार्ज है हाना देख लिए पिक्चर अच्छे से पर देने से लाच हाना हाना इस हाना हाना अजया हाना में जाता हाना झाल झाल फिक है फिक है ऍधीदेखिए सवाल के कहा है की दो चार्च अमावर मेंने ट्यूड का क्यूड में मैंने ट्यूड का की दी सेटिस दी अस्वे है available मच सलीओ इस्टर कि दोरू का मतबोने क्योड है ख तो बोला कि इनके परेट्टीकूलर वालेस सेटर पर प्रपेंडिकुलर वाई सेक्टर कर दोनों चार्ज को जो लाइन मिला रहा है उस लाइन के प्रपेंडिकुलर वाई सेक्टर कर आप एक ऐसा प्वाइंड निकालिए जहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ड मैक्सिमम हो जाए यहां तो वहां पर उस प्वाइंट पर एक छोटा चार्ज रख दिया गया स्मॉल क्यू जो यह स्मॉल क्यू मैक्सिमम फोर्स फिलता है फिल से सवाल पुद्रिश्टर सुनी सवाल में कहा गया कि दो चार्ज ब्रावर मैंने ट्यूट का था धी डिस्टेंस पर रखा गया है तो पर मैइकसमम फोर्स फिल करें वो प्वाइंड भी निकालना थे बेुद्रिश्ट चारज मेंक्सिम पोर्स होगा वह भी निकालना है Sumports क्या होगा तो देखी तो निकाल दीजिए इस वाले चार्ज के चलते हैं पार्टिक्लिबली पहले तो इस वाले चार्ज के वज़ा सब्स लगेगा दूरी तो यहीं कंसिडर होना है ना तो यह टोटल डी है तो यह क्या हो जा रहा है डी बाई टू और इसको फिल्हाल मान लिजिए वाई ठीक है मान लिजिए कि यह यह नहीं आपको यह भी दी बाई टू नहीं है लिखना कोई ज़रूरी नहीं है तो बताइए अगर यह ऐसा है तो यह क्या हो जाएगा यह वाला क्या हो जाएगा यह वाई है डी पाई टू में यह जो हो जाएगा यह हो जाएगा अब इस चार्ज के बज़ा से इस पर जो फोर्स लगेगा यह वाले चार्ज को कि यूँ लिलेते हैं इसके चलते इसके फोर्स लगेगा रिपाल्सिफ फोर्स तो यह किदर में यह ऐसे तो यह माल लेजिए एप वान इस चार्ज के बज़ा से इसको फोर्स लगेंगा वह किदर लगेंगा यह भी पॉस्टीव फोस्टीव यह भी फॉस्टीव फॉस्टीव फ्लस्ट इदर में यह क्या माले इसको ओं अब देखिए इस पर लगने वाला दोनुख को फवक्रकत पता चलिए और एक टूनरेंट को जब्रेट है एक दोनों को कम्पोनेट कर देंगे तो बोलेंट उसके लिए भी आंगल चाहिए तो वह पता है मान लेजी यहां पर अगर एंगल ठीक्टा है इसको क्या मान लेजें ठीक्टा यह एंगल ठीक्टा है तो जाहिर सी बात है कि आपको देखिए आपको एक्ट्वली में यह वल आएंगल भी क्या हो जाएगा खिट्टा हो जाएगा होगा देखिए ना यह लाइन एक्स एक्स छिट्टा बना रहाएं तो आप मैं क्या हो किसे मिशचा कॉժने ट्रॉ intern को जाएंगा आयएगा मतलब कुछ ज्यादा हो गया है सिसी मेश प्रेंगा हो दीक है वहां पी दिखते हैं जादा अच्छा लगेड़ा एनरजी और और नीचे से यह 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 इसाने करें जादा निकालेजीं इधर एस्टेंक सीरड़ा गयुद्यों यह यह FEKत अकूरर इसे पता था कि अधरमें एफ भर हैं और明ुण आपनेंट हो जाए आरी दातो तंसे और जो फोल्त ओर का फर स kinda अब देखिएटा अब्सकोलर दाकर अिश्युनाजिक सो सब्सक्राइब कर लिए अब देखिए आपको नहीं लगता कि यह फोने का मैंनिट्यूट सेम दोनों का मैंनिट्यूट सेम हो जाएगा देखिए कैसे सब्सक्राइब कर लिए कि यह फोने वाला क्यों उतना ही नजीतना यह है को बरावर वह जाएगा आपको फोने वरावर क्या जाएगा अभी सुरू में के लीखते हैं वानवाइट प्रॉट प्रॉट इसक्वाइब है की आप देखिए जब एप उने बराबर है तो यह और यह उसे वो क्या करते हैं कैंसल कर देगा तहरा कि हो जाएगा उपर वाला यह ना यह रषाइव हैं तो इसलिए आपको यह दुनों यह और यह को सब्सक्राइब इतना वर एफ एजून तर लिए इप्नेट वर बच जाएगा और वेफ साइंटिटा प्रावर क्या हो जाएगा फ्त टूगयोक साइंटिटिका क्या है इस्टेंगल में ते यहीं क्या है, स्थीट्रावा प्राव क्या है यह क्या है यह है by two square plus y square under root तो देखिये तो इसको ऐसा नहीं लिख सकते यह पूरा को माद ले अगर हम इस पूरे को माद लेकिए पूरा जो मेरा है वो एकस है तो यह क्या है? यह एकस और यह क्या अधर? अंडरूट एक्स यानि एक्स के पावर वान और अंडरूट को क्या अपोलते हैं आधा अपोलते हैं एक्स के पावर आधा इस पूरे को क्या लिखेंगे इस पूरे के पावर फिरी बाई टू वान पुलस था ठीक चली तो ये फनेट परावर मेरा हो जाएगा 2AQQY और नीचे में हो जाएगा D by 2 square plus Y square पावर 3 by 2 लेकिन हम से क्या बोला गया कि आप निकालिए वो जगह, वो point जहां आपको ये वाला charge खुद पर maximum force महसूस करें तो F max बरावर क्या होता है for F max हमने पताया था आपको आपको for F max आपको करना पड़ेगा D f net upon D y बरावर 0 हमने कहा था न कि maximum value कहाँ पर मिलता है किसी question का उसको उसके variable के respect में differentiate करके बरावर 0 करने जब ठीक है, तो ऐसा जब करेंगे तो देखें क्या आजाएगा देखें यह सब तो देखें तो इसमें variable क्या है, आपको d y करना है, यह यह के respect को differentiate करना था, 2, k, q यह सब और यह q यह सब तो constant है, यह सब को लिखें न लिखें कोई फार्क नहीं पड़ेगा ठीक है, क्यूं, क्यूंकि परावर उदर 0 भी करना है ना अच्छा चलो लिखी लेते 2, k, q, q, d y, d y dy, y y, d y, 2 प्रास स्क्वाइर फ्लस y स्क्वाइर, इस पूरिय के पावर में, 3y, 2, परावर 0 करना, ते यह सब उदर जाकर क्या हो जागा, हो जाएका, ठीक, तो मेरा बच जाएका, तो दिफ्रेंसीयट कीजिएगा, तो क्या बचेगा, d y2 का स्क्वाइर प्लस y स्क्वाइर प्लस 3y2 और यह क्या, यह मल्टिपलाइ में जाएका, और इसका डिफ्रेंसेशन ओगा तो यह क्या, d y by dy बाई माइनस इस वर क्या वाई जाए माल्टिप्लाइब होगा दी बाई दी वाई इसका डिफ्रेंसियसन होगा दी बाई टू का हॉल स्क्वाईर प्लस वाई अस्क्वाईर के पावर थिरी बाई टू का ठीक है चलिए अग्हा अधिक अच्छा सवाल है आकको बुचा है कि मैससे सब्सक्रां करभाएं आपको सब्सक्राइब है कि यह वी कर आपको सब्सक्राइब है हर टेक पर सवाल क्रवाया गया है कि छली देख्यें ज्यान देजिए ये एतना परावर जीव ये तो वान हो कि आना है ये क्या हो जाएगा दी बाई टू क्रा स्क्वाइर परूस वाई स्क्वाइर क्रीद बाई टू माइनस और देखी इसमें एक और चीज हम छोड़ दिये लिखते हैं प्रप्ड नहीं But the प्रावर उनदर जाकर एक क्या हो जागा जीरो कोई मतलब है नी तो फिर लिखें यहां दी पाई 2 का स्क्वाइर यस्वाई इसको डिफेंशेट किया इसका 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 इफेंशेशन क्या जाएगा डी बाई 2 1 to square y square के power में 1 by 2 3 by 2 है power में प्रेग खाटे गा ना 3 by 2 into 3 by 2 minus 1 3 by 2 2 में लिकते हैं चलिए बीजे शुरू में लिकते हैं अधरे आपलोग यह लिए पुछ भी करते हैं चलिए ठीक है और क्या हो जाएगा इसे वेरियेवल कॉन था य था य इतना परावर जीरो चलिए टू से टू कैंसल हो गिया यह क्या हो जाएगा आपको यह टट जाएगा तो सिर्फ इधर यह बच जाएगा है ना अरे एक वाइट दूर या पा तो मेरा आ गया अधर में दी बाइटू का एसक्वाइर पलस वाइसक्वाइर प्रावर इंदर क्या गया थ्री वाइब और इधर में एक और वाइब बचिए तो थी वाइसक्वाइर तो गया जी पाइटू तो य प्रावर 2Y2 तो य प्रावर हो गया क्या हो जाएगा डिवाई 2 रूट 2 है ना यानी य का वैलू जब डिवाई 2 रूट 2 होगा तो उस पॉइंट पर कोई भी चार्ज को अपने खेड़ा हो मैक्समिल फिल करेगा याना यानी या या सा ये वाला चार जैसे था तो यहां पे आपने छोटा सा चार्ज रखा था यह बड़े वारे चार्ज यह ऐसे और यह च्छोटा सा चार्ज रखा था आपको कहां पे maximum force फिल करेगा तो इसके perpendicular by sector से यह जो इसके centre से याजिस लाइन के perpendicular by sector पर कॉइंट कितना दूर होना चाहिए डी बाइ 2 रुट रूड आ है न हर बोला कि वो फोर्स क्या होगा तो फोर्स क्या होगा अई हमेर्ज कूठ कर दिये पूठ कर दिये फोर्स क्या है उक्या थे फूठ आया याथ हर 2 sensitive dkq है ना और ये y अपान d by 2 का होल स्क्वाइर पलस y स्क्वाइर का पावर 3 by 2 इसमें y क्वाइट दाख दीजिए y और क्या d by 2 root 2 तो दाख दीजिए का तो आज है ना दो भाई तो आपका सवाल हो या सौल हुआ है चली देखें देखें तो क्या हो जाएगा इसको सब को ऐसे रहें दो और 2 q q q q y के यहा पी रहत दी दी वाइवाल अपनिची लिए का चये से रहा किरत है नँद Üदो प्रेट टी टी ऐसीजिए अब 2 k q q d 2 root 2 और यह solve कीज़ेगा तो क्या आ जाएगा 3 d square by 8 एट के पावर 3 by 2 सब mathematics है अब कुछ है नहीं अब यह 8 चला जाएगा उपर याँ 8 के पावर 3 by 2 उपर चला जाएगा 2 k q q d 8 के पावर 3 by 2 को क्या 8 root 8 लिख सकते हैं और 8 के पावर 3 by 2 याई 8 के पावर देड़ वो क्या 8 root 8 लिख सकते हैं ना और यह क्या 2 root 2 और यह क्या 3 के पावर 3 by 2 तो 3 root 3 और d square के पावर 3 by 2 क्या जाएगा d q चल चली 1 d से 1 लिखड जाएगा नहीं actually d square यह बढ़ जाएगा राहत का सास दो से 2 गया और राहत का सास लिया मैं यहां भी देगा मैं राहत का सास यह rotate को क्या लिख सकते हैं 2 root 2 लिख सकते हैं ना चली तो k q q 8 और इसको क्या लिख सकते हैं 2 root 2 लिख सकते हैं 2 root 2 है तो प्यट जाएगा यह है ना अच्छा चलो उसको अगी लिखते हैं हम टू रूटू उसके बाद ही खाटे हैं खीक है के क्यूटू एक यह और यह रूटू एक यह और यह रूटू से रूटू कैंसल आउट तो मेरे पास जो बच गया वो यह नहीं बचा क्यूटू कि वाई डी अस्क्वाइर और इधर में क्या आठ दूनी सोल ला कि वाई थिरी रूट थिरी यह वजाएगा क्या थिरी रूट थिरी सत्रत यह कामन है ना 5.1 में सोल ला 5.1 को सोल ला भागर लगा तो 3.07 कुछ ऐसे आ रहेगा तो वजाएगा थिरी पॉइंट जीरू एक के क क्या होगा मैक्समम इलेक्ट्रिक किल्ड का वैल्यू तो कापकी लांबा वे रातन चला इस सवाल में ठीक है ऐसी वर्मा के सवाल लंबे होते हैं लेकिन हां कॉंसेप्च्वर्ड होता है काफी कुछ किलियर करता है इसमें देखे आपको किलियर किया गया कि परपेंडिकु दैशल कुराल दोट इसको अगर आएप के विलिक समासा करना नहीं है कि क्यारिट से संचोह करकते हैं ये चली अब आते हैं 32 में 32 में है तो पार्टिकल्स A and B इच कर्यांग चार्ज Q और हेल फिक्ष्ट विद इस अप्रेशन D बेट्विन देन अ पार्टिकल C हाविन मास M चार्ज Q इस केप्ट अब मिल पार्ट पार्ट व लाइं A-B इस पार्टिकल्स इस अप्रिकल्स एक्स्पेरियेंस भाइ इस याहे वला सवाल है पस यहां पर फोड़ा सवर यह कर दिया गया advanced कर दिया गया ऑफिर काक X is highly less than D so that this force is proportional to X under what condition will सेम यही सवाल है सिर्फ इसमे और चीपढ़ाँ दिया है दो चार्ज क्यूंग की床 को डी दूरी पर लिया गया उसे परफेंडिपुलर आपको एक्ष्यली यहां से खीच कर ऐसे एक सी दूरी पर परफेंडिपुलर byscifer पे का स्मॉल चार्ज क्यूग कूग रखा गया तो बोला गया कि वह क्यूग आपको कितना force fill करेगा तो यह जो force fill करता है वो actually हम निकाल चुके थे वो किदर आता था? इधर आता है न? और वो क्या आता था एफने? पिछले ही सवाल में हम लोग ने निकाला है वो जो एफने होता था वो होता था actually 2KQQ upon और वहां पर हम Y लिए थे लिए लिए यहां पर क्या X है तो X लेते हैं और एक क्या हो जाएगा D by 2 the whole square plus X square के power 3 by 2 यह ही force आता था तो पहला segment solve सवाल सुनिए सवाल 32 है यह 32 में भी कहा गया कि आपको 2 charge को हम D दूरी पर लिए और उसके middle point पे छोटा सा charge क्यू लिए जो उसको middle point पर अब रहने नहीं दिए उसको middle point से उसके perpendicular bisector की और उठा कर ऐसे shift कर दे कि इतना दूरी पर X दूरी पर तो वही बोलाए तो वो छोटा वाला charge वो खुद पर कितना force के लिए करेगा वह इतना करेगा आगर वह gleich अगर आज़ा गया इस चीज को पुरे टर्म जिए page we ॐ. हम लिखेंगे ड बाईटिू का हॉल ऑस mer verb vra रहां और थो क्या लेना पड़ेगा भी वाई-टु का स्वाइब आपड़ेगा एक चुलिकर एको सवाल ये नि कि MJ ये टे कि याल तरिदर किया क्युल कि ये वो पाईट पाई एकक्स पहुत छोटा है ये रिस और चोटा हो जाएगा इसलिए इस पूरे टेर्म को क्या लिखनेंगे ऐसा लिखनेंगे यह सब चीज आप जानते हैं पाहले भी मैंने बताया है तो लिख दीजिए तो क्या आज आए एक नेट बरावार क्यू आप आपॉर्ण है यह वाला पोस्त जो मेरा आया वह एक्स के देटी प्रोपोस्टनल है डेटी प्रोपोस्टनल ट्रेट से यह देखिए एक्स के देटी प्रोपोस्टनल है ना बिल्कुल है चलिए अब सी में कहा गया कि अंडर वाट कंडिशन इट एक्जिक्यूट सिंपल हर्मोनिक मोशन और फाइंड टाइम पिरियेड वा एक बात बताओ सिंपल हर्मोनिक मोशन यह कब करेगा एक्चलिए सिंपल हर्मोनिक मोशन तब करेगा कि आपको इस पर फोर्ष एफ ने इधर लग रहा है और आप इसको जटका देदिए इधर यह क्या करेगा सिंपल हर्मोनिक मोशन करना सुरू कर देदा तो सिंपल हर्मोनिक मोशन का माइनस के एक्स यह कहता है एक फोर्ष इधर लग रहा है और आपने जटका उधर दे दिया नहीं पार्टिकल चल रहा है उसके अपोजिट थिक तो यह चीज तो कर ली जी एफनेट ऐसा आया था किसे ऐरे कि यूदं कीको लइ Yup आट 24 से नहीं मांताव सेश्याय अवेD उपधे करा थो कीना श्रचुन थे ऊम्यश्त आप ऊधर फोर्ष लेगा दिस्प्लेस्मेंटथ उसके अपोजिट होगा थिंग तो तो एक्चुली आप देखो तो एक्स और एक्स तो यह तो परावर बूर दिया सब्सक्राइब तो एक बात बताईए बरोर क्या होता है टाइम परिट बरोर टूपाई बाई पाई पाई अमेगा होता है नहीं ठीके और इस चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते थे एम ओमेगा स्क्वाइर एक्स अरो भाई इस चीज़ को ऐसा भी लिखा जापता है ना ये दुबरा और माइनस के एकस ना लिखके माइनस एम ओमेगा स्क्वाइर एक्स भी लिखा जापता है यानि ये पूरा टर्म जो था वह ये ओमेगा स्क्वाईर भी था धूर तो जली तो मैंने कहा कि आपको टाइम दिडर और क्या दा टू पाई भाई ओमेगा होता है ऐसा आप जानते हैं एसे प्र्मूला भी होता है लेकिन हम आपको जाएसा समझा दे रहे हैं तो आप ऐसा लिखते हैं यानि कि आप माइनस एक सब्सक्राइब लिखते हैं तो आपको के बाई एम बरावर तो आप एक्चुली में ऐसा लिख सकते हैं अंडरूट के बाई और वाई ओमेगा है तो यह इस चीज को वाई लिखेगा अंडरूट के लिखना चाहें तो यह हो जाएगा है अंबाई के होगा जी और सहीड का मैंने वाई एम मरावर क्या ओमेगा अंडरूट के माले आपान कारें माई के का तूपाई में झाल चुटी सुटी यह टूपाई और यह मास दिया जिया तो बहु का एक यह चोली और ये क्या या है क्या वाल्व एसा हो या है तू के यू क्यू अपोन दी बाइ टू का क्यो एक यह क्या हो गया ताइम परियो गया है तो ये था आपका 322 ठीक है है ओके है ना चलिए तो ऐसा हो गया मेरा अब जरह देखिए उसको और सॉल्व कर लेना ठीक है ना वो मैंतेमेटिक्स है उसमें आप देखते हैं 33 यानि कैसे चेंग करेगा यानि आपको आएसे ऐसे था यहां से नीचे आएगा फिर नीचे तकाएगा फिर उपर जाएगा एस से ऐसे चेंग करेंगा तो आगे तो कि मक्षर क्या है से अच्छर लोगें तरक्ता है कि अधार जाओ है कि अधिश्य थी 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 में कहा गया है कि उसी प्रावलम में थोड़ा सा पदलाओ ये कर देना है तो अगरे तो कि ये को मौल चार्ट जो अपर प्रप्रेंडिकुलर पाई सेक्टर प्ले जा रहे हों इसको फिर दम सेंटर पर एसे रहने देना है ठीक है और सेंटर से हाल्पा सा से इए से एक्सट कर दिस्पिलेंस से एक्सटिस्पिस पिलेस कर देना है। Doch अब भी इसे चेम करेगा तो टाइम प्रियट क्या होगा वहाँ स्मझे रहें दो चार्ज वी दूरी पर था और एक तिसरा चार्ज को उसके सेंटर से प्रपेंडिकुलर वाइस सेक्टर पिरना डिस्प्लेश कर दिया गया तो बोला कि अभी यह से चेम करेगा और करेगा तो सब्सक्राइब करें यहां से निकाल लिए एक से तो दी बाइटू और यह क्या है एक से तो दी बाइटू पलास अब यह जो फोर्स लगा रहा हो क्या एक तो देश्टू भी निकाल लेजी के क्यों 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 वाइटू दी बाइटू पलस एक्स का सुझरा है क्या किया जैसे आपको बोलाया कि दो चार्ज यह से डी दुरी पर रखा गया था और इसके इंटर पे चार्ज था तो दिस प्लेष कर दिया तो आप पूछ रहा है किया अभी यह bond आपने दोड़ाना है तो इसके चलते निकाल देंगे यह भी फॉस्टी वे फॉस्टी तो इसके चलते इस पर इस पर श्च को समये हो क्या रिपर सिंधर के अब इसके चलते इस सोफ निवाइन तो भॉण यहां से बीक था और यह एक तो यहां से यहां तक दीवाइट उसे यहां तक दीवाइट ना यह टु माइनस हुआ है जो बोड़ा होगा उच्प और छोटा होगा यह सब तो जानती है ना ये सद को मैंने बता रखा है देखें दो मैं बढ़ा में का एकवन जो है वह छोटा है एक्टी क्या क्यूंक विछूटा ने कि यह दो तो यह दो है ने यावा दो दूए टो एक शोटा आपने दो निपनी पर दूए टू नहीं चुटा चुटा नंबर हो पागा दीजिए तो कुला हो गंका सकते हैं एक तू प्राइब नुए प्रॉघ फ्रॉघ तू माइन स यह फ़ान तो कॉमन कर लिजिए ना के क्यू तो कॉमन हो गया तो आप क्या बच गया वाल वाई दी बाई दी बाई दू का इसको बाई दू कर लो इसको ना चाहता इसमें यह पुरता है लेंदी होता है आपको डी बाई टू कि आप देखिए यह इधर में दी बाई टू पलस एक्स का हॉल स्क्वाइर माइनस दी बाई टू माइनस एक्स का हॉल स्क्वाइर अपॉन यह क्या जाएगा देखिए ना इतना इतना यह है आपको एसवर मार्मिर आपको यह पर स्क्वाइर माइनस भी एक देखो न भाई अप्सक्राइब सब्सक्राइब थे और स्कॉर्ण चाहा हुए तो दो बार है इसमें क्या हो जाएगा इसक्वायर भाइब रिए स्ब्सकूर्स फिर्फ़र सब निया है सिर्फ क्या पध्जर आएगा आपको बद़ जायेगा कि जार्श सब्सक्राइब डी मैं प्लैक मुद्इस है सदोस्ट यहम को हो गारिबिल माइनस होगा और इदर में बी मायनिस कि हो तो के आपको आपके देखना है खक्ला आ सब्सक्साना ही तो君्योज percent सब्सक्राइब 2Dxdx plus dx by dy2 for power square minus x square to power square ठीक सही है ठीक है ना चल यह देखिए तो यह ऐसा आया जब यह ऐसा आया तो यह आपको यह ही एफनेट हो गया इस पर बोलागी क्या यह से चेम करेगा बिल्कुल करेगा अगर एक्स जो है वो डी बाइटू के रिस्पेक्ट में बहुत छोटा हो जाए अगर देख लेते हैं अब अगर ऐसा हो जाए कि आपको एक्स हाइए पाव जाएगा उपर में के तो डी एक्स और नीचे वाला टाम जो यह है इसको फिर क्या लिखेंगे हैं यह जो इसको लिखें हैं आपको इसको लिखना पढ़ेगा अगर ऐसा वाज़ा कि X Is Highly Less than D इयव्फज घ्जिए जो डिद्स हाउन है इसको आक लिखेगा डी बाइ कुछ थो का अच्वायर माईनस एक स्वाइड आपकर लिए दी वाइट ऊपुफ खॉल स्कॉयर करोंगे तो दी वाइटू का होड़ स्कॉयर क्या पावर में और स्कॉयर है कि नहीं दिखें यह बला चली तीह दीप और हो जाया न एक्शली तो के क्यूं क्यूंख टूंगी और यह क्या हो जाएगा है तो अब लगत तो रहा है कि यह फोर्स है वो क्या है एक्स के प्रोपोर्सनल है तो इसे हम करेगा आपको एक पूरावर जो हो जाएगा अब एक्स क्यों करेंगा हाँ करेंगा टाइम प्रेट निकाल देंगें है तो तो टाइम प्रेट निकाल देते हैं कि अब देख्ञाइब करेंगें तो टाइम प्रेट को नवर क्या टूपाई एम वाइप के ना तो क्या हो जाए यह है कि हमने बताया था यह आपको एक गपरावर माइनस के एक से लिए एक से यह और यह क्या हो गया के वह है यही मेरा के है कि यह यह जाएगा तो यह तो यह हो गिए तो यही हो गिए तो इस तरीके से इस चीज़ को ने सॉल किया चलिए देखिए रहां अब नेक्स्ट करते हैं करें देखिए अब देखिए थर्टी फोर में कहा गया है कि एक्सपेरियंस वाई ये चार्ज कि इतना फुलां इतना एक चार्ज किसी पॉइंट पर रखा गया था ये चार्ज कितना था वान कुने दस के पावर माइनस इक्स पुलां था ये इलेक्ट्रिक फोर्स खुद पर फील कर रहा था वह कितना कर रहा था गया पर इतना इस बॉला ये इस फिल गया था तो बहुत बच्चा सोचता है कि क्या इसी चार्ज का इलेक्ट्रिक फिल्ड पर था नहीं कोई दूसरा चार्ज का या किसी दूसरे चार्ज किसी दूसरे चार्ज का होगा उसके यह वह निकाल दीजिए आपको फोर्स कोई चार्ज करता हो क्या क्या है 3 प्रूब क्या प्राइब को एक भाइड कीव कि पर यह के पावर तिम फूल को जान बेड मिद्वा सब्सक्राइब चैक्पर अधिक से ओग्या थट्टी कोसे प्रूड उने दसके पावर तो इसके था लगी है जी थर्टीफोर था हम है थर्टीफाइव थर्टीफाइव में क्या का गया बुलाए टू पार्टीकल एंड भी है रिंग चार्ज हो इतना एंड इतना 30 फाइव दीफ्सकेटोर थर्टीफाइव थाल थाल थी थर्टीफाइव ते जितैंग क्थेस्दिफाइव था हा जाओ निख थो थैंट खार्टीफाइव हो थे थार जब सेस्दड एक पिछार तो इंट दीफीपाइव थे डॉर्ट आरो माइनस गष्ट कुलांड और चार्ज है बाइनस और इंटी पावर प्लांड अधिंचर्ण ना फिर एक सब्सक्राइब कर से प्रसंड वाइंटी सेंटिमेटर और यह दूरी जो रहे दोनों चार्ज के बीच का यह है कि दोनों चार्ज के बिच का दूरी 20 सेंट्र दो चार्ज इतना और इतना लिया था क्या 20 सेंट्र में पर ठीक है ना तो आप से पुछा गया क्या लोगेट दप्वाइंट ओन दा लाइन अबी वेर एक्रिक फिल्ड जीरो देट्रिक पोटेंसिल जीरो बोला गया कि आप तो सब्सक्राइब तो इसके पीच में फाइसा पॉइंट भंग पताईए जहां पे ट्रेव जीरो और फीर एक वार ऐसा पाइंट गताइए जहां पेडिक पोटेंसिल जीरो तो पहले फिंट पर पशीए अगर इथर में कोई पॉइंट लेते हैं तो वह नहीं होगा क्युकि क इसके चलते हैं पर पॉइंगे तो नहीं नहीं यह यहां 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 बीचमें कहीं नहीं तो नहीं आएगा क्योंकि यह फिए देल ह्टिश्यक्ष होई आतों अगर इधर ले ले लगते मोई पॉइंट है हुआ है हैं अगर पॉइंट ले इसके चलते उसमेज़ो इलेक्रिक रिल नोगा तो वाट पोट की इसा ऐसा यह और इसके चलते आवे इसे से एक सुरी ओरता है इसके चलते एक वर के इसे क्या बूरी हाज आपन इसे इसे से क्या दूरी हाजा है 20 पभल सेक्सटा स्क्वाय बरावर अना बरावर क्यों कर रहे हैं क्योंकि जितना इल्एक्टिक इसके चलते ही इस डिरेक्शन में होगा उतना ही इसके चलते हैं जाओ है तो प्टो को रहे हैं के इंटक ना-गे रहता पार माइनस 6 कि यहां से स्पाइट कि दूरी क्या है एक सब्सक्राइब है तो आप यह क्या है तो आप यह क्या तू इंटू ट्वाइंटी प्लस अपाल स्क्राइब यहां स्कॉर इसको इसको इसा सौल करनों आप इसका स्कॉर आठी है ऐसा अब जब ऐसा लिखेंगे तो रूट तू का वहीं वान पाइंट पूर है ना तो 1.4 तो यह हो जाएगा आइस प्लस यह क्या जाएगा 1.4 एक्स बरावर एक्स तो 28 परावर क्या जाएगा एक सेट्ड आप चलिए तो 28 परावर में आ जाएगा उधर जाएगा तो माइनस जीरो पाइन पोर एक्स तो एक्स परावर आ जाएगा आपको 28 बटा माइनस अथाइस बटा एक्छली चाहर जाएगा 410, 8 यानी 27 एक्स का हैट माइनस 70 आया तो हमाइनस 70 आया मतलब समझने हैं यह वाइत इधरौकण को कि अधर और से किया एधर वाली आप को स clairement समाने क्या आगा हाव वाइनस एस चार्ज ब मिरा से अधर सेंटीमेटर के दूरी के वह गा तो यहां से एकर वह पॉइंट सकते के दूरी के वह जाएगा यानि आपको कि एक सब्रावर 50 मीटर प्रॉं कि कौन वह चाहिए यह तो इलेक्टिक फिल्ड आप निकाल दी जीरो अब पोटेंशियल को भी खार रहा है कि जीरो होना सब्सक्राइब करने पूरां सब्सक्राइब कोट Уखार तो पोटेंशियल के वह मुद देरिक्शन मतांड है मततना है नाट थे पांट में चला जाए-llers नास afford फात ना में कि क्या होगा इस भीहार का कुछ पता ही नहीं चलता है या कि युई निना थोच